नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Agro Mart Gwalior पर। मैं अजीत सिंह आपके लिए फिर से एक नई वीडियो लेके आया हूं। किसान भाइयों, आज जानेंगे अप्रैल के महीने में कौन सी ऐसी सब्जियों की खेती करें जिनसे हमें अधिक मुनाफा हो सके। आइए जानते हैं किसान भाइयों, रबी फसल की कटाई इस समय हो जाती है और किसान के खेत खाली होते हैं। इस अप्रैल महीने में किसान सब्जी की खेती करके अच्छा उत्पादन और अधिक कमाई करके बम्पर मुनाफा कमा सकते हैं और अपनी आय में बढ़ोतरी कर सकते हैं। अप्रैल महीने में गर्मी भी बहुत होती है, इसलिए कई सब्जियां पूरी तरह से ख़राब हो जाती हैं। इस समय मार्केट में सब्जियों की मांग अधिक रहती है, क्योंकि सब्जियों की आवक मार्केट में कम होती है, इसलिए इन दिनों बाजार में सब्जियों के भाव भी अधिक रहते हैं। इस समय किसान तरह तरह की सब्जियों की खेती करके कम समय में और कम लागत में अच्छी कमाई कर सकते हैं। किसान को अप्रैल के महीने में सब्जी की खेती करनी है तो सबसे पहले यह जानकारी भी होनी चाहिए कि कौन सी सब्जी का भाव बाजार में अधिक मिलेगा और अप्रैल महीने में कौन कौन सी सब्जी लगा सकते हैं। आज की इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे सब्जी की ऐसी कौन सी फसल बोएं जिससे हमें अधिक मुनाफा हो सके। तो वीडियो पर बने रहिए। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारे भारत देश में अप्रैल महीने में किसान टमाटर की खेती, फूल गोभी, फ्रांस बीन, पत्ता गोभी, भिंडी, पालक, तोरई, बैगन, लौकी, धनिया, कद्दू इस प्रकार की फसल अप्रैल महीने में बोई जाती हैं। यह सब सब्जी वर्गीय फसल अप्रैल महीने में लगा के अच्छी कमाई कर सकते हैं। आइए जानते हैं अप्रैल के महीने में कौन सी सब्जी लगाएं। सबसे पहले पालक की खेती। अप्रैल महीने में पालक की खेती करके अच्छी कमाई हो सकती है। गर्मी के दिनों में मार्केट में बहुत कम हरे पत्तों वाली सब्जी आती है, इसलिए इनके भाव भी ज़्यादा होते हैं। हरे पत्तों वाली सब्जी में पालक का अधिक इस्तेमाल होता है। पालक की खेती आमतौर पर सर्दी के मौसम में होती है, पर कई किसान गर्मी के मौसम में पालक की खेती करके अच्छी कमाई करते हैं। अप्रैल महीने में गर्मी अधिक होने के कारण पालक की फसल को सिंचाई की जरूरत अधिक होती है। अगर पालक की खेती किसान ने 1 एकड़ ज़मीन में की है तो 150 से 200 क्विंटल तक का उत्पादन प्राप्त होता है और गर्मी के मौसम में पालक के हरे पत्ते का भाव 20 से 30 रुपये किलो तक मिल जाता है। पालक की फसल कम समय में तैयार हो जाती है और इन पत्तों की कटाई आप 10 से 12 दिनों में 4 से 5 बार कर सकते हैं। दूसरी खेती है टमाटर की खेती। टमाटर की फसल एक ऐसी सब्जी वर्ग की फसल है जो पूरे देश में इनकी बुआई साल भर किसान करते हैं और अच्छा उत्पादन प्राप्त करके अधिक कमाई भी करते हैं। टमाटर का इस्तेमाल कई सब्जियों में किया जाता है और सलाद, सॉस, जूस, सूप आदि में किया जाता है। किसान गर्मी के मौसम में टमाटर की खेती करके अधिक कमाई कर सकते हैं। आमतौर पर टमाटर की खेती मई महीने से जून महीने तक और सितंबर महीने से अक्टूबर महीने तक होती है। इसके अलावा जनवरी से फरवरी महीने में भी करते हैं। पर टमाटर की कुछ हाइब्रिड वैरायटियां ऐसी भी हैं जो इस समय यानी कि अप्रैल महीने में भी अच्छा उत्पादन देती हैं। तीसरी खेती है धनिया की खेती। धनिया एक मसाला वर्गीय फसल है और धनिया का इस्तेमाल विविध प्रकार की सब्जियों के स्वाद को बढ़ाने के लिए किया जाता है। आमतौर पर धनिया की खेती सर्दी के दिनों में अक्टूबर महीने में और दिसंबर महीने में की जाती है। धनिया की खेती बलुई दोमट मिट्टी में सबसे अच्छी वृद्धि करती है और अच्छा उत्पादन देती है।
धनिया का पौधा शीतोष्ण जलवायु में अच्छे से विकास करता है। धनिया की आवक गर्मी के दिनों में मार्केट में कम होती है और इनकी मांग अधिक होती है, इसलिए धनिया की खेती गर्मी के मौसम में करके आप अच्छी कमाई कर सकते हैं। चौथी खेती है तोरई की खेती। गर्मी के मौसम में किसान तोरई की खेती अप्रैल महीने में करके अच्छी कमाई कर सकते हैं। तोरई की फसल को कार्बनिक पदार्थ वाली अच्छी उपजाऊ मिट्टी की जरूरत होती है। गर्मी के मौसम में भी तोरई के पौधे सहायता से विकास कर लेते हैं और भी सामान्य तापमान में अच्छे से अंकुरित भी हो जाते हैं। तोरई का पौधा अधिकतम 35 डिग्री से 40 डिग्री तक का तापमान सहन कर लेता है। इससे अधिक तापमान होने पर तोरई के तने मुरझाने लगते हैं और उत्पादन में भी फर्क पड़ता है। गर्मी के दिनों में तोरई की मांग बाजार में अधिक होती है, इसलिए इसके भाव भी ज़्यादा मिल जाते हैं और किसान को अच्छी कमाई करने का मौका मिलता है। पांचवी खेती है किसान भाइयों फूल गोभी की खेती। फूल गोभी की खेती पूरे साल में किसी भी समय कर सकते हैं, पर गर्मी के मौसम में फूल गोभी की खेती करने से अच्छी कमाई होती है। फूल गोभी की खेती में गर्मी के दिनों में पैदावार बहुत कम प्राप्त होती है, पर बाजार मांग अधिक होने से कम उत्पादन में भी अधिक मुनाफा होता है। किसान को गर्मी के मौसम में अधिक कमाई करने के लिए फूल गोभी, पत्ता गोभी की खेती करनी चाहिए। छठवीं खेती है किसान भाइयों लौकी की खेती। लौकी एक कद्दू वर्गीय फसल है जिसकी खेती किसान पूरे साल भर करते हैं। लौकी की अलग अलग उन्नत किस्मों के आकार भी अलग अलग होते हैं। कई लौकी की वैरायटी गोल होती हैं तो कई लौकी लंबी होती हैं। गर्मी के दिनों में लौकी की मांग बाजार में बढ़ जाती है। लौकी का इस्तेमाल सिर्फ सब्जी बनाने के लिए नहीं होता है, इनका इस्तेमाल हलवा और रायता और लौकी से तेल भी निकाला जाता है। लौकी की फसल में लागत कम है, इसलिए मुनाफा अधिक कर सकते हैं। किसान भाइयों, आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद, वंदे मातरम।